Hi everyone, आज है 31 माई 2019, आज की Current Affair हम सुरू करते हैं This video is presented by me, my name is Arun Sahu This is GK Classes भी देखे, you can follow me at Instagram, Facebook, Twitter and Telegram This video is helpful for all examination, UPSC, SSC, RRB, NDPC, Bank and All State Examination तो दोस्तों ये मैंने काफी दिन बाद वीडियो बना रहा हूँ ये चले बीच में कोई प्राब्लम होई थी तो इसके लिए आप से Continue रहेगा, ठीक है? तो चलते हैं अपने पहले कोशन पे World No Tobacco Day या World No Smoking Day कब मनाते हैं? ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 31 मई 31 मई को World No Tobacco Day मनाया जाता है ये किसके दोरह फॉर्म किया जाता है? United Nation इस साल की थीम क्या थी? W&TD will focus on the Tobacco and Lungs Tobacco and Lungs का इस साल का थीम था 31 मई को मनाया जाता है World No Tobacco Day चलते हैं, next question Confederation of Horticulture Association of India दोरह Lifetime Recognization Award किसे प्रदान किया गया? तो किसे प्रदान किया गया ये? N. Kumar को N. Kumar को ये प्रदान किया गया ये Tamil Nadu University की Agriculture University है इनको जो है Lifetime Recognization Achievement Award से सम्भानित किया गया ओके चलते हैं, next question भारती वाइशेना की ओमें क्रियों ने MI-17V-5 उड़ा कर किसने इतिहास रचा? किसने इतिहास रचा? तो इन सभी ने MI-17V-5 को उड़ाया और पारूल भरत द्वाज, अमन निधी और हिना जैस्वाल ये हैं तिनों पारूल और हिना और तो इन्होंने MI-17V-5 को उड़ा कर त्यास रचा, अके? चलते हैं अपने फॉर्ट कोस्चर पर किसने सुच्म लगो और मद्यम उद्यों मांतरा ले? MS-ME मांतरा ले के साथ 2019-2020 के लिए एक समझे होते पर हस्ताचर किया है यानि MOU साइन हुआ है MOU मतलब होता है Memorandum of Understanding ये किसके बीच में साइन हुआ है? NSIC यानि होता है राष्टी लग उद्यों निगम तो चलते हैं दोनों को वे बारे में जान लेते हैं MS-ME और NSIC तो ये है Public Sector Undertaking का है Found हुआ था 1905 में और इसका Headquarter है New Delhi इंडिया और आफ्रीका में ये सर्व होता है Key People है राम मोहन मिस्रा Chairman and EMD है इसके Parent है Ministry of Micro and Small and Medium Enterprises और इसके बारे में MS-ME के बारे में जान लेते हैं Republic of India ये ये की Headquarter है New Delhi और Minister है MS-ME के गिरिराज सिंह Minister of Independent है इसके चार्ज मिला है ने दितियत रेड़ वाजार के विकास के लिए RBI दोरा गठी Task Force का नेतरुत कौन करेगा टी एन मनमोहरन जो है RBI दोरा गठी Task Force का नेतरुत करेंगे तो RBI के बारे में जान लेते है RBI Headquarter है मुंबई स्टेप्रिस हुआ था 1 अप्रेल 1935 गवर्नर है सक्ती कांदास और Central Bank of India है इंडिया Currency है इंडियन रूपीज और Bank rate है 6.25 and Interest and Reserve 4.00% and Mark Maintain और किस लिखा गया लिखा ने नाइट डॉट्स पुरस्का 2019 सुअज जीता तो किस ने जीता तो अनिज़िडी ने नाइट नाइट पुरस्कार जीता तो इनडोट्स पुरस्कार जीता कुशन नमर साथ किस देश को अमेरिकी मुद्रा निर्गरानी सूची से हटा दिया गया है तो किस देश को हटा दिया गया है चुटेजर लेंड और भारत को अमेरिकी मुद्रा निर्गरानी सूची से हटा दिया गया है अन्तरश्टी प्रवंदन विकास संस्था आई-मडी बिशुप्रती अस्वार्धा रैंकिंग 2019 रिपोर्ट में भाग जारी भारत किस अस्थान पे है तो भारत यहां पे 43 नम्मर पे है IMD मतलब होता है International Institute for Management and Development IMD होता है और World Commitative Ranking में इंडिया 43 अस्थान पे है इन मैनेजमेंट फर्स्ट अस्थान पे है सिंगापूर, सेकेंड अस्थान पे है हमकॉंग और थार्ड अस्थान पे है USA इसका Establishment का हुआ था 1990 में प्रेसिडेंट है जीन फ्रांसिसको मैंजोनी और लोकेशन है सुटिजर लेंड क्वेशन नमर नाइन संग्युक्त राष्ट अंतरस्टी 37 सैनिक दिवस कब मनाया जाता है यह कब मनाया जाता है नए मुख्यमंद्री के रूप में सपत ली तो किसने लिए जगन मोहन रेडी ने जगन मोहन रेडी है इन्हों ने आदर प्रदेश के नए मुख्यमंद्री के रूप में सपत ग्रहण की और पेमा खांडू और रांचत प्रदेश से नए मुख्यमंद्री के रूप में सेक नाइजीरिया का निया रस्पती किसे चुना गया नाइजीरिया का निया रस्पती मुहमदु बुहारी को नाइजीरिया का निया रस्पती चुना गया यह है मुहमदु बुहारी इनको नाइजीरिया का रस्पती चुना गया है नाइजीरिया कैपिटल है अबोजा करेंसी है उसको याद करेगा तरीका है ओसा करती है तरीकषे से टूटरी है ए आपरीकन कोंट्री है यह 14ases टूब्टियों से कैमरून से टुच करती है नाइजर से těूच करती है और वेक्री ये करती होई इसकी जो है वाउंड्री है ऊपहम अबर 12 मुख्य प्रज्योगी की आधिकारी ctu के रूप में किस कमपणी में नियुक्ति होए यह है किस कामपणी में नीउक्ति होए यह वाल-मॉर्ट कमपणी में इन्हें न्यूक्ति मेरी CTO के रुप में यानि चीफ टेक्नोलीजी ऑफिसर तो वेलमाट कंपनी में इनको न्यूक्ति मेली यह है सुरेश कमार इनको वेलमाट कंपनी में CTO के पत्पे लिया गए CTO खिर कीक्ति में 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 ही यह इस में कार तो अर्गाइब करें तुम्हत है। सब्सक्राइब प्लीज मैं चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब और घंटी का उप्शन दबाना मत बोलें क्योंकि घंटी का उप्शन में जितने भी हम वीडियो बनाएंगे विस्तर फिचर में वह आपके सी तो जो है नोटिफिकेशन की रूप में आएंगे तो सब्सक्राइ मैं चैनल ज झाह हैं